हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को तथा बेल आइकन को दबाएं ताके आप और भी इसी तरह की फिरी जानकारी प्राप्त कर सकें नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों धार्मिक मानेताओं के रुसार शनी देव को जोतिश में न्याय धीश का पद दिया गया है माना जाता है कि मनुष्य के हर अच्छे बुरे कारे का फल शनी देव ही देते हैं इसलिए शनी की दिशा या शनी की साड़े साती लगते ही व्यक्ती के अच्छे या बुरे दिन शुरू हो जाते हैं और जिसके जैसे कर्म होते हैं उसे वैसा ही भाग्य भोगना पड़ता है परन्तो यदि शनी देव को प्रसन कर लिया जाए तो व्यक्ती के समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं और उसका अच्छे समय शुरू हो जाता है इसलिए आज की इस खास वीडियो में हम आपको शनी देव का एक ऐसा मंत्र बताने जा रहे हैं जो आपकी मन चाही मनोकामनाए पूर करतेगा फिर चाही वो मनोकामना आपकी धन से जुड़ी क्यों न हो साथ ही साथ आपकी समस्त परिशानियों का अंत भी शिगर हो जाएगा तो चलिए दोस्तो जानते हैं कौन सा है ये खास दिव्य मंत्र दोस्तों आपको शनिवार सुभा अपने सभी नित्य कर्मों से निर्वित होकर किसी भी शनिदेव मंदिर में जाना है शनिदेव के समीब सरसों का तेल का दीपक चलाएं और इस खास मंतर का जाब अवश्य करें और वे खास मंतर कुछ इस प्रकार है ओम शनेश शनेश चराय नमाह दोस्तों उसके बाद गरीबों को उसकी जरूरत मंद चीजों का दान करें और ऐसा करने से आपके सभी एकछाएं जल्द ही पूर हो जाएंगी और साथ ही साथ आपके सभी पर निशानियों का अंत भी हो जाएगा लेकिन दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप इस मंतर का जाप कर रही हों तो आपके बन में पूर्ण, शद्धा और विश्वास होना आवशक है साथ ही साथ आप शनिदेव के चहरे या आँखों की तरफ ना देखे आपका द्रिष्टि कोण सिर्फ और सिर्फ उनके चलनों में होना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको हमारी एक खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें, धन्यवाद